Hello everyone, this is Pradeep Verma, the commerce guru. स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel commerce study zone में। तो एक बार फिर आप सभी के बीच प्रस्तुत हुए एक नए वीडियो के साथ, जिसमें कि आज हम डिस्कस करने वाले हैं top 5 myths about commerce stream, यानी commerce stream के बारे में जो लोगों के मन में, दिमाग में गलत धारणाएँ हैं, misconception है, उन पर आज हम बात करने वाले हैं डिटेल में, और साथ-साथ जानने की कोशिश करेंगे कि what is the actual fact with full detail. तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। तो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं मिथ्स नंबर 1 की तरफ, वो है commerce is math. ये एक पहला मिथ है, कॉमन misconception है लोगों के माइंड में। आइए अब इस पर डिटेल में बात करते हैं। This is one of the first misconception that you will come to know, especially if you are on the verge of opting between commerce, science and any other stream for high education, high school education. तो खासकर जब आप टेंथ से आगे प्लस टू के लिए commerce, साइंस और एनी अदर स्ट्रीम के लिए ऑप्ट करते हैं, तब बेसिकली ये एक बड़ा ही misconception लोगों के मन में आता है कि commerce मतलब maths. People often think that commerce is all about mathematics and if you are great in mathematics, you, you should opt for commerce. Even accounting is not all maths. और लोगों के मन में यही फिर बात चलती है कि अगर आपका मैथमेटिक्स बड़ा स्ट्रांग है तो ही आपको commerce लेना चाहिए। और जबकि हम अकाउंट्स की बात करें तो अकाउंट्स में भी इवन मैथ्स नहीं है उस, जिसको कि बेसिकली हम मैथ्स कहते हैं एज अ सब्जेक्ट। और बल्कि मैं तो आपसे पर्सनली कहूँ कि मैथ तो एक ऐसा यूनिवर्सल लैंग्वेज है जो हमें हर जगह मिलता है। इवन हम हिंदी पढ़ रहे हैं तो उसमें मैथ्स का हम यूज़ करते हैं। आप कहोगे सर वो कैसे? अगर हमारा टीचर कहता है कि आप चैप्टर नंबर 3 ओपन करेंगे तो डेफिनेटली हम मैथ्स की ही बात कर रहे हैं, चैप्टर नंबर 3 काउंटिंग है वहाँ पर। या फिर, अ, टीचर हमें कहता है कि पोएम का सेकंड स्टैंजा हम देखेंगे तो सेकंड अगेन गिनती काउंटिंग मैथ्स आ गया वहाँ पर। तो यानी हम कह सकते हैं ऐसा कोई भी सब्जेक्ट नहीं है जो बेसिक मैथ्स के बिना हो पाता हो, तो वो तो हर जगह है। तो commerce में भी बेसिक ही मैथ्स है, बट अगर commerce को एज अ मैथ्स सब्जेक्ट ही डील कर लिया जाए तो that is called simply a myth. The reality is that till high school level you will only use basic arithmetics in commerce, which involve only addition, subtraction, multiplication and division. जो बेसिकली मैथ्स के plus minus, division and multiplication होते हैं वही हम करते हैं। That's it. And in later stage 2 there would only be the addition of statistics, prob-, uh, probability and elementary algebra unless you are studying specific higher managements. ठीक है, तो बेसिकली इस तरह के मैथ्स से ही हमारा सामना होगा commerce में, और जिसके बेस पर आप उसको प्योर मैथ्स कहें तो that is simple, simply a wrong concept.
However, it would certainly be a plus point as a commerce student if you are great at calculation. तो डेफिनेटली अगर आपका कैलकुलेशन बहुत बेहतर है तो आपके लिए commerce आपका, आपका वो कैलकुलेशन commerce में आपके लिए प्लस पॉइंट साबित होता है। But if you are not, calculator is there as your true friend. और अगर आप में कैलकुलेशन को एज अ ग्रेट लेवल करने की आपके अंदर पोटेंशियल नहीं है तो कोई बात नहीं, आपके पास कैलकुलेटर है जो आपका वो बेसिक वर्क करने के लिए आपके पास अवेलेबल है। Now second myths में आते हैं जो कि है commerce is easy. अक्सर लोग एक बहुत बड़े misconception में रह जाते हैं कि commerce एकदम इजी है। तो आइए देखते हैं सच्चाई क्या है। If you think commerce is easy, this is for you only. सीधी सी बात है, अगर आपको लगता है commerce इजी है तो शायद वो आप ही के लिए है, because जो commerce पढ़ता है वो सच्चाई को ग्राउंड लेवल पर जानता है। This is the worst and most annoying myth about commerce stream. तो यही जो माना जाता है commerce इजी है, सबसे ज़्यादा एक कह सकते हैं वर्स्ट misconception है। In several cases people justify their lower percentage and academic achievements compare to successful commerce students. कई बार ऐसा देखने को मिलता है कि commerce स्टूडेंट्स का जो परसेंटेज आता है तो लोग सोचते हैं कि आपका commerce stream इजी है इसलिए आपका इतना परसेंट आ गया और हमारा तो भाई टफ है इसलिए हमारे कम परसेंटेज आ गए। तो इन that case लोग जस्टिफाई करने लगते हैं अपने लोअर परसेंटेज को भी हमारे अच्छे सक्सेसफुल परसेंटेज के साथ, एंड जस्ट because, uh, just ये कॉन्सेप्ट misconception लेकर के कि commerce तो ईजी है। As a commerce student, you may have experiences when you achieve, uh, your achievement were undervalued due to this common misbeliefs. और आपने अक्सर इन बातों को रियल लाइफ में फेल, फेस किया होगा कि जब आपके किसी अच्छे अचीवमेंट को अंडर वैल्यूड किया जा रहा होगा just because of this kind of, uh, misbelief. This misleading impression leads to many academically incapable students opting for commerce without being ready or changing their attitude and approach toward studies. ये तो बहुत कॉमन सी बात है, हम सभी टीचर्स इसको अच्छे से जानते हैं कि इन्हीं कुछ मिसलीडिंग इन्फॉर्मेशन के वजह से और इन तरह के मिसलीडिंग एक मिथ्स के वजह से लोग एकेडमिकली अगर इनकैपेबल भी होते तब भी वो commerce को ऑप्ट कर लेते बिना इन सबको समझे कि हमारा मेंटल स्ट्रेंथ उतना नहीं है कि हम commerce को पढ़ सकते हैं। Because उनके दिमाग में तो एक ही बात आ जाती है, चाहे वो दोस्तों से हो, पेरेंट्स से हो, चाहे वो कहीं से भी क्यों ना हो, वो आ जाती है कि भाई commerce तो ईजी है। तो ऐसा कुछ है नहीं। In the end when final exam are near, they find economics और इवन मैचिंग बैलेंस शीट डिफिकल्ट। तो जो एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट हमारे अकाउंटेंसी में होता है, assets is equal to liability plus capital, and जो इकोनॉमिक्स के बेसिक स्टैटिस्टिक्स होते हैं उसको भी बच्चे इवन नहीं कर पाते, जबकि हम सभी जानते हैं कि इन सब के लिए basically plus minus multiplication division ही चाहिए होता है। In reality commerce stream has its own challenges and one should be certain commerce material To be a really successful commerce student. तो ये है सच्चाई कि हम जो सोचते हैं कि commerce बहुत इजी है, बट ऐसा नहीं है। हर एक स्ट्रीम की तरह ही commerce stream में भी अपने खुद के चैलेंजेस हैं और जिसको कि हम अपने मेंटल एबिलिटी के साथ सक्सेसफुली commerce स्टूडेंट बनने की कोशिश करते हैं। Then आता है in commerce subject like business and economics there is no defined answer. अब एक commerce के साथ देखिए बड़ी ही एक अजीब सी बात है कि बिजनेस और इकोनॉमिक्स जैसे सब्जेक्ट जो होते हैं उसमें डिफाइंड आंसर कई बार नहीं होते हैं। This also is one of the reason that commerce student are bound to have their mark deducted because there is no one right answer, uh, and instead there are many ways and possibilities that can have good, bad or any other outcome. तो कई बार इसी वजह से, क्योंकि कोई डिफाइंड आंसर नहीं होता है, तो उस वजह से कई बार बच्चों को अपने आंसर्स में नंबर पूरे नहीं मिल पाते, उनके मार्क्स डिडक्ट हो जाते हैं and that is simply a nightmare for the students, क्योंकि उसके वजह से उनके मार्क्स काफ़ी कम हो जाते हैं। A commerce student also have information about the basic techn- uh, technicalities of business and ongoing trends like the expansion of the e-commerce industry. Commerce stream too does not yield effortless success and one need to meet certain requirements to be successful commerce student. तो definitely commerce stream से भी आप बिना मेहनत किए, कोई एफर्ट्स किए बिना सक्सेसफुल हो जाएं, ये आपका एक सिंपली एक मिथ्स है, गलतफहमी है, जिसको हम, जिसके वजह से लोग मानते हैं commerce एक इजी स्ट्रीम है, बट ऐसा बिल्कुल नहीं है। आपको भी उस हद तक, उस लेवल तक सक्सेस बन, सक्सेसफुल बनने के लिए एफर्ट्स करने ही पड़ते हैं जो उसके लिए ज़रूरी होते हैं। Now next हम Myths पे आते हैं, वो की है, जो कि है commerce is for back benchers. लोग ऐसा मानते हैं कि जो बैक बेंचर्स होते हैं उनके लिए ही commerce बना हुआ है। तो देखते हैं इस पर क्या राय है, क्या विचार है और क्या सच्चाई है। This assumption is the byproduct of the previous misconception and yet another myth about commerce field. Commerce is often considered as a subject for academically weak students. और अक्सर हमारे क्लास में बैक बेंचर्स बेसिकली वो वर्ड है जिसको लोग यूज करते हैं for the academically weak students, but जो बच्चे बैक बेंचर्स हैं वो इसको अदरवाइज ना ले, वो उनके खिलाफ कोई स्टेटमेंट नहीं है। एक्चुअली ऐसा misconception सबके लिए है कि जो बैक बेंचर्स हैं they are the weak students, but ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। कुछ लोगों को पसंद है आगे बैठना, कुछ लोगों को पीछे बैठना, है ना। तो बस सीधी सी बात है, बस यही है, सोचते हैं लोग कि जो लोग एकेडमिकली वीक है वो उन्हीं के लिए सिर्फ commerce बना हुआ है। I can't imagine my student life without my backbenchers and class can't be seen as complete without backbenchers. और डेफिनेटली हर एक क्लास में बैकबेंचर्स होते ही हैं और जिनके बिना हमारी क्लास और हमारे स्कूल मेमोरीज अधूरी ही लगती हैं।
People believe that students who are incapable and well-rounded students are not up to the mark are reserved for commerce student. तो जिनको लगता है कि जिन लोगों का ऑलराउंड डेवलपमेंट नहीं होता या फिर जो अप टू द मार्क नहीं होते हैं, जो एकेडमिकली वीक होते हैं, उनके लिए ही commerce stream सिर्फ रिजर्व रखा हुआ है। बट आप जानते हो बीइंग अ commerce स्टूडेंट की ये सच्चाई नहीं है। बट लोगों के दिमाग में ऐसे misconception, ऐसे मिथ्स हैं और आप डेली बेसिस पर इन चीज़ों से फेस टू फेस होते होंगे। और इन्हीं सब के लिए हम कोशिश कर रहे हैं इन वीडियोस के साथ लोगों के इस misconception को या मिथ्स को हटाने की और रियलिटी को सामने लाने के लिए, जिससे कि लोगों में अवेयरनेस हो सके regarding the commerce stream. For them opting for commerce as a brilliant student is wastage of grades, skills and talents. तो लोग ऐसा मानते हैं कि अगर एक ब्रिलियंट बच्चा commerce पढ़ता है तो सिंपली वो वेस्टेज ऑफ ग्रेड्स है या फिर स्किल या टैलेंट की बर्बादी है। तो ऐसा सच नहीं है। The reality is that any capable student can continue to have a successful and respectful academic and professional career even if they opt for commerce stream. An additional fact, backbenchers are not completely incompetent. तो जिन लोगों को बैकबेंचर्स लोग बोलते हैं, बेसिकली अगर हम बात करें तो वो तो सिर्फ एक टाइटल है जो उन लोगों को दिया गया, बट इसका ये मतलब नहीं कि वो इनकॉम्पिटेंट है, उनके में स्किल्स की कमी है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। It is often the case that they possess better communication skills, which are very important and valued in today's world. ठीक है, तो ये कुछ उनके अंदर खासियत देखने को मिलती है, ये रियलिटी है। बट बैक बेंचर्स का मतलब ये नहीं होता कि वो इनकॉम्पिटेंट है, और इसी को misconception में बदल करके लोग सोचते हैं कि सिर्फ उन्हीं के लिए commerce बना हुआ है। Now next myths की तरफ आते हैं, commerce हैज नो वैल्यू. लोगों को लगता है कि commerce में पढ़ाई करना मतलब सिंपली वेस्टेज, कोई वैल्यू ही नहीं है। But again this is a myth, not the fact. It is often thought that commerce students are undervalued in education, uh, educational and business organization. This is one of the reason that students who want to pursue a career in commerce field initially study non-commerce stream and then choose the, to study commerce subjects and pursue commerce degree at university level. कई बार देखने को ऐसा मिलता है, यही जो रीजंस हमने अभी देखे, अभी मिथ देखा कि commerce, commerce जो के जो लोग हैं उनको लोग अंडर वैल्यूड करते हैं, उसको उतना कैपेबल नहीं मानते हैं। तो कई बार इसके वजह से लोग एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन और बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में भी इसके वजह से सफ़र करते हैं commerce स्टूडेंट्स। ठीक है, और यही वो रीज़न जिस वजह से students want to pursue career in commerce, चाहते हैं लोग commerce में करना, लेकिन इनिशियली वो नॉन commerce सब्जेक्ट से आगे बढ़ते हैं क्योंकि लोग उनको फोर्सफुली उसमें ढकेलते हैं। एंड then बाद में वो बच्चा करियर के अगले पड़ाव पर आने के बाद commerce को ही ऑप्ट करता है अपने सब्जेक्ट के लिए, अपने करियर के लिए, और तब वो आगे अपने किसी डिग्री को यूनिवर्सिटी से प्राप्त करता है। The reality is that commerce is a highly valued stream. तो जिन लोगों को लगता है commerce की कोई वैल्यू नहीं है, जीरो है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। बहुत हाईली वैल्यूड एंड एक अच्छा करियर मेकिंग या करियर ओरिएंटिंग आपका स्ट्रीम है commerce.
Unlike other graduates, commerce graduates are needed everywhere. तो जिस तरह से सभी ग्रेजुएट्स की जरूरत कहीं ना कहीं होती है, बिल्कुल उससे अलग commerce ग्रेजुएट की जरूरत हर जगह होती है। For example, there is no need for engineers और डॉक्टर्स एट बैंक्स और सुपरमार्केट। अब आप सोचिए, किसी सुपरमार्केट, किसी शॉपिंग मॉल या किसी बैंक्स में आपको इंजीनियर या डॉक्टर्स को लगाने का कोई मतलब नहीं बनता। But all the businesses required professional auditors, financial advisers and marketers. ये सब कहाँ से आते हैं? Commerce से। Commerce से ही आते हैं आपके मार्केटर्स, Commerce से ही आते हैं फाइनेंशियल एडवाइजर या चार्टर्ड अकाउंटेंट्स, ऑडिटर्स, ये सब कहाँ से हैं? Commerce से। तो Commerce के ग्रेजुएट की डिमांड हर एक बिजनेस फील्ड से है। The value of digital market, uh, marketers is at a rapid rise during these time of COVID-19 outbreak because businesses need to find customers online. तो ये भी आपको साबित करता है कि किस तरह से इंपॉर्टेंट है Commerce बैकग्राउंड हमारे बिजनेस को डेवलप और ग्रोथ करने के लिए। Now next आपका मिथ आता है Commerce गिव्स लिमिटेड ऑप्शन। एकदम से सरासर एक गलतफहमी ही है ये। लोगों को लगता है Commerce में आपका कोई करियर ही नहीं है, या आपके पास है भी तो बहुत लिमिटेड स्कोप है, बट ऐसा बिल्कुल नहीं है। This myth about commerce is not often reminded again and again like other myths. But as a commerce student, you might have heard that as a commerce student, uh, all you can do is business, or that commerce field does not give many options. तो जनरली आपको सुनने में कभी ना कभी मिलता ही होगा, लोग जरूर आपको बोलते होंगे कि आपने Commerce लिया तो इसका मतलब आपको बिजनेसमैन बनना है, और या फिर आपने लिया है बिजनेसमैन नहीं बनना तो आपके पास ज़्यादा स्कोप है नहीं। बट ऐसा रियलिटी नहीं है। The reality is exactly the opposite. और इसके रियलिटी को समझाने के लिए, करियर मेकिंग ऑप्शंस के लिए आपको आपके Bell Icon पे यहाँ अभी दिख रहा होगा, सॉरी आई बटन में दिख रहा होगा फ्लैश करता हुआ, उस लिंक को आप जाइए देखिए। मैंने ऑलरेडी इस पर वीडियो बना रखा है कि क्या-क्या career options अवेलेबल हैं commerce stream से। ठीक है, तो हम बात कर रहे थे कि the reality is exactly the opposite. When you study commerce you can go into human resources. देखिए, अब आपके कोर्सेज कुछ ब्रीफली बता दे रहा हूं, बाकी जैसा मैंने कहा आई बटन आपको फ्लैश कर रहा है, आप जाइए, आपको लिंक मिलेगा, आप वो भी वीडियो देख सकते हैं। तो you can go into human resource management, HRM में जा सकते हैं, मार्केटिंग में जा सकते हैं, finance, business operation, business analysis, product development, banking, taxes, auditing, business IT firms, business development, business psychology etcetera. अब बताइए इससे ज़्यादा ऑप्शंस, और ये तो अभी सारे ऑप्शन है भी नहीं। जब आप उस वीडियो को देखेंगे, पिछले मेरे वीडियो को बनाए हुए, आप कहेंगे कि Commerce में तो कमी ही नहीं है करियर की, और कितने career options चाहिए आपको, micro economics, macro economics and much more. तो ये सारे ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं अपने Commerce लाइफ में।
You can further go into public administration. यहाँ तक कि आप इसके बाद पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में media, politics and as much more. When it comes to degree closely related to commerce, you may go for BCom, BBA, CA, CMA, CS, CPA, LLB and many more such degrees. There is so much to commerce student commerce that each subsections can be explained in great and interesting details. A commerce student's life can be very academically satisfying with so much variety to choose from. तो देख सकते हैं आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं। तो जो लोग आपसे कहते हैं कि आपके पास लिमिटेड स्कोप है या सिर्फ आपको बिजनेसमैन बनना है, तो simply it is a myth. You need to acknowledge them. आपको बताना जरूरी है उनको, और उसके लिए आपको पता होना चाहिए कि आपके लिए करियर ऑप्शंस क्या हैं commerce में, जो मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ बताने के लिए, और इसके पहले के वीडियोज़ में भी आप सभी को मैंने बताया हुआ है। नाउ अब हम बात करेंगे कि जितने भी अभी हमने पाँच मिथ्स की बात की है उसके पीछे आखिर रीज़न क्या है, क्यों लोगों के दिमाग में ये गलतफहमियाँ आई हुई हैं। तो आइए डिटेल में बात करते हैं उसके बारे में भी। The major reason behind this discrimination and these wrong perceptions are social beliefs. तो लोगों का सोशल बिलीफ जो है वो इसको एक कह सकते हैं पंख देता है, एक तरह से विंग प्रोवाइड कर रहा है, but again simply it is a wrong thing. These myths are common beliefs. It has been inscribed into our society that commerce is for academically weak students. ये हमारे समाज में लोगों को साथ सिखाया जाता है या फिर उनको बार-बार दिमाग में बैठा दिया जाता है commerce सिर्फ और सिर्फ एकेडमिकली वीक बच्चों के लिए ही होता है। Who achieve low grades. Many students are directly or indirectly forced to follow these social norms. Many students end up having the same beliefs as the society has. तो आप सभी जानते हैं अच्छे तरीके से कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, किसी तरह से भी आप ये नहीं कह सकते कि commerce एक लो अचीवर के लिए होता है, क्योंकि commerce में भी आपको उतनी ही ईमानदारी से उतना ही एफर्ट्स करना जैसे अदर स्ट्रीम्स के लिए आप कभी करते हैं। Students in the end have to comply with these norms due to pressure or mis, uh, misguidance provided by the parents, any professional body within the educational institutions they are studying in, or any other elders. तो आपके elders या आपके previous किसी institution की वजह से या आपके parents के misguidance की वजह से आपको by pressure इन चीज़ों को फॉलो करना पड़ता है, जो सोशल सोसाइटी में ये चीज़ें मौजूद हैं जो कि सही नहीं है। One of the reason that these social beliefs continue is lack of knowledge. और इसके सीधी सी बात है, हम जानते हैं कि हम सभी के मन में अगर किसी चीज़ को लेकर misconception होता है तो सिंपली उसका एक ही रीज़न होता है, वो है लैक ऑफ नॉलेज। तो बिल्कुल हमारे commerce के इस मिथ्स को भी के भी पीछे कोई अगर रीज़न है सबसे बड़ा तो वो यही है, लैक ऑफ नॉलेज। और हम कोशिश कर रहे हैं कि हम उसको एनलाइट करें, आपको उन चीज़ों से अवेयर कराएँ कि commerce का आगे चलकर स्कोप क्या है क्या नहीं। Parents obviously want what is good for children, but many of them have a non-commerce background and think that commerce like always has no value. तो डेफिनेटली हर एक पेरेंट चाहता है कि उसका बच्चा फ्यूचर में बहुत ही बेहतर करियर सेट करे। लेकिन होता क्या है कि ज़्यादातर पेरेंट्स नॉन commerce फील्ड से होते हैं और जिनके वजह से उनके अंदर वही मिथ्स ऑलरेडी अवेलेबल रहता है कि commerce की तो कोई वैल्यू नहीं है, commerce had limited options, but again this is a myth. तो इन वजहों से बच्चों को फोर्सफुली ये करा जाता है कि वो commerce ना ले सके या उनके, उनके खिलाफ उनको misconception होते हैं और जिस वजह से लोग commerce को समझ ही नहीं पाते कि एक्चुअली क्या है commerce. Then government is also to be blamed for discrimination. It is the responsibility of the government to spread awareness about opportunities that commerce stream offers. तो गवर्नमेंट का भी कहीं ना कहीं एजुकेशन को बढ़ावा देने के लिए, commerce को खासकर अवेयरनेस प्रोवाइड कराने के लिए, हेल्प देने के लिए गवर्नमेंट का भी एक अपना रोल है जो कि गवर्नमेंट को करना चाहिए। अवेयरनेस प्रोग्राम होने चाहिए फॉर commerce stream जो कि आपको देता है for career setup. It should also provide a proper counselling to local board student. It could also improve the quality of commerce education in local boards. और काफ़ी हद तक देखा जाता है कि commerce का जो level of education local boards में होता है वो उतना अच्छा नहीं होता, जिस वजह से लोगों को लगता है commerce में पढ़ाई होती ही नहीं है या फिर commerce कुछ है ही नहीं, वैल्यूलेस लोगों को लगता है। तो इन चीज़ों में गवर्नमेंट को लीडिंग फ्रॉम the front कहते हुए काफ़ी स्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के साथ उसको इम्प्लीमेंट करना चाहिए, सो that कि ये जो डिस्क्रिमिनेशन सोसाइटी में हो रहा है commerce के साथ वो बिल्कुल ना हो पाए। There is a massive need for change and everyone should acknowledge that the potential of commerce to education like it acknowledged is US and UK economy. So जिस तरह से यूएस और यूके इकोनॉमीज ने commerce को एक्नॉलेज किया है और उनको बढ़ावा दिया है, उसी तरह से हमें भी इस तरह की चीज़ों को लाना चाहिए और उसके लिए बहुत बड़ा चेंज हमारे सोसाइटी में ज़रूरी है। The commerce is dealt in the school after tenth. और हम सभी जानते हैं कि commerce का मतलब टेंथ के बाद है ना, लेकिन अगर हम बात करते हैं किसी और सब्जेक्ट की, चाहे वो इंग्लिश है, हिंदी है, साइंस है, मैथ्स है और भी कोई सब्जेक्ट है, यानी साइंस का मतलब फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स सब आ गया है ना। तो हम अदर सब्जेक्ट्स की अगर बात करते हैं तो वो सारे सब्जेक्ट्स हम टेंथ से पहले पढ़ चुके होते हैं। तो we are having a knowledge about the science, maths and many other subjects, but what about commerce? हमने commerce को टेंथ से पहले कभी नहीं पढ़ा होता, सॉरी इलेवेंथ से पहले कभी नहीं पढ़ा होता है। तो हम जिस चीज़ के बारे में जानते ही नहीं है, बिना जान पहचान के उसके बारे में एक misconception बनाना क्या सही है? I don't think ये सही चीज़ है। लेकिन यही होता है, लोगों ने इलेवेंथ में एडमिशन लिया नहीं अभी, commerce के बारे में जाना कुछ नहीं क्योंकि टेंथ में आपने commerce पढ़ा ही नहीं, तो भी लोग commerce के बारे में misconception बना लेते हैं। और सभी से मैं यही कहूँगा कि बिना जाने किसी चीज़, चीज़ के बारे में misconception रखने का मतलब है र्यूमर्स फैलाना, और ये चीज़ें बिल्कुल भी ठीक नहीं है। सो, मेरा ये अपना खुद का सजेशन है कि to provide the proper awareness about the commerce stream it should be included up to tenth also. तो टेंथ तक के जो हमारे सिलेबस हैं उसमें कहीं ना कहीं commerce का भी इंट्रोडक्शन एज अ सब्जेक्ट होना चाहिए, जिससे बच्चों को पता चल सके कि आगे चलकर एज अ करियर मेकिंग क्या चॉइसेस अवेलेबल हैं, सो that कि बच्चे आगे चलकर commerce में भी अपना करियर बेहतर तरीके से सेट कर सके जो अवेलेबल है। Now finally आते हैं अपने ट्रुथ के तरफ कि एक्चुअली फैक्ट क्या है। ये तो हो गई सारी मिथ्स की बातें।
The truth is that commerce is a really fanta-, uh, fascinating field. It is usually more interesting because a student is introduced to completely new subjects. तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग फील्ड बन जाता है आपका, फैसिनेटिंग फील्ड बन जाता है, क्योंकि यहाँ पर बच्चों को बिल्कुल नए सब्जेक्ट्स पढ़ने को मिलते हैं। And the subjects of accounting, business studies and economics are completely new and therefore happens to be more interesting. There are intelligent students who opt for commerce. तो इस तरह से हम देखते हैं commerce में नए नए सब्जेक्ट्स मिलते हैं, लाइक अकाउंटेंसी है, बिजनेस स्टडीज़ एंड इकोनॉमिक्स है, जिसके अंदर माइक्रो एंड मैक्रो इकोनॉमिक्स हम पढ़ते हैं। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग बच्चों के लिए हो जाते हैं बिकॉज ये सब नए सब्जेक्ट्स हैं। और इस तरह से हम देखते हैं कि काफ़ी इंटेलिजेंट बच्चे commerce को ऑप्ट करते हैं। The commerce curriculum also build communication skills, confidence, management skill and many other qualities in a student. Definitely commerce एक ऐसा स्ट्रीम है जो कल को देश के लिए एक फ्यूचर लीडर कह सकते हैं, हमारे इंडस्ट्रियलाइजेशन से, इंडस्ट्रियल इंडस्ट्रीज फील्ड से प्रोवाइड कराता है। Commerce, क्योंकि वो उनको मैनेजमेंट स्किल सिखाता है, कम्युनिकेशन स्किल सिखाता है, बिजनेस टाइकून माइंड देता है, ये सब चीज़ें commerce डेवलप करता है। Commerce student occasionally come with good business ideas and work toward it as a team. तो टीम स्पिरिट क्या होती है, कैसी होती है, वो commerce के स्टूडेंट बेहतर जानते हैं। There are just so many reasons और answer to the question why to choose commerce, and commerce is just one of the best educational field. तो इसके पीछे एक नहीं बहुत रीजंस हैं कि commerce को हम क्यों चुनें, और साथ ही साथ commerce में एक बेस्ट एजुकेशनल फील्ड हो सकता है, ऐसा क्यों। इन सब के पीछे एक नहीं हजारों रीजंस हैं, और मैंने अपने पिछले वीडियोस में कोशिश किया है इन सब का जवाब देने के लिए, और आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जरूर जाइए और उन वीडियोस को भी देखिए और अपने दोस्तों में शेयर करिए। तो ये था आज के वीडियो में एक छोटा सा अवेयरनेस, एक misconception के बारे में डिस्कशन जो बिल्कुल भी commerce stream के लिए सही नहीं है, और हम सभी को एक कोशिश करनी है कि हम इस misconception को और ना बढ़ाएं, इन मिथ्स को और ना बढ़ाएं और रियलिटी लोगों के सामने लाएं। तो होप सो कि मेरा ये एफर्ट आप सभी को अच्छा लगा होगा, और अगर अच्छा लगा है तो दोस्तों को शेयर करें, जितना हो सके उतना शेयर करें, लाइक करें, और अगर अब तक चैनल सब्सक्राइब ना किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि ऐसे ही वीडियो आप सभी को मिलते रहेंगे। और उम्मीद करते हैं कि आप, आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.